Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. Exercise 12.1 start करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। तो अब क्वेश्चन नंबर 1 देखो क्या कह रहा है। इसके लिए अगर आपने एक इंट्रोडक्शन पार्ट वाला वीडियो बनाया मैंने, जिसके अंदर मैंने सारे फॉर्मूलाज को इलेबरेट करके समझाया है कि जहाँ पे आपको फॉर्मूला किस तरह अप्लाई करने होते हैं, तो एक बार वो देख लो, उससे आपको एक मतलब जो बेसिक आइडिया लग जाएगा कि चैप्टर किस तरीके से फॉर्मूला जो है कॉम्बाइन होंगे यहाँ पे। तो वही होने वाला है इस एक्सरसाइज के अंदर। देखो कैसे, तो two cubes each of volume 64 centimetre cube are joined end to end. जैसे मान लो एक क्यूब है यहाँ, ठीक है, और लाइक that cube आपको पता है अंदर से उसका शेप कुछ इस तरीके से होगा, क्योंकि लाइक that ऐसे है ना। उसके साथ मैंने एक और क्यूब को इस तरीके से ऐड कर दिया है, ठीक है, ठीक सर। क्यूब समझते हो ना आप किस तरीके शेप से होगा, इस तरीके से क्यूब का शेप दे रखा है। तो जो गिवन है volume of each cube is 64 centimetre cube. अब आप मुझे बताओ वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता क्या है? सर हमें पता है volume of cube a cube होता है। We know volume of cube is side cube, यही होता है क्या? हाँ सर, इसको लगाओ आप 64 इक्वल्स टू साइड क्यूब, क्यूब हटेगा, आपको पता है क्यूब रूट लगेगा, बिल्कुल सर। किसका क्यूब रूट होता है 64? सर 4 सेंटीमीटर का। तो आपने एक चीज तो पता कर ली कि जो साइड ऑफ क्यूब है ना, so side of cube is 4 centimetre, ठीक है सर। यहाँ तक समझ में आ गई सारी चीजें? बिल्कुल आ गई। तो थोड़ा सा आप क्वेश्चंस को इलेबरेट करना, खुद से इमेजिन करा करो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है और क्या फॉर्मूला लग रहा है। तो इसके लिए फॉर्मूलाज अच्छे से समझना बहुत जरूरी है। यानी सर इसकी हर साइड जो है वो फोर फोर सेंटीमीटर आ गई है, ठीक है सर। जैसे कि ये आपके पास साइड है सर, ये 4 हो गई है, बिल्कुल हो गई सर। ये आपके पास एक साइड है, आपको पता है इस तरीके से खड़ी होती है इमेज, है ना, ये हाइट है इसकी, समझ में आ रहा है। ये भी 4 हो गई, ये भी 4 हो गई, ठीक है सर। अब ये भी 4 हो गई, फिर अंदर वाली ये 4 हो गई, और लाइक that फिर से ये 4 एंड टाइप से ऐसे कुछ 4 हो गई। अब ये टोटल देखोगे तो ये टोटल 8 सेंटीमीटर हो गई है, और इसका शेप देखोगे ना अगर आप, तो अब ये शेप किसका दिख रहा है आपको सर? ये क्यूबॉइड का शेप दिख रहा है। ये किसका शेप दिख रहा है? ये क्यूब, अभी क्यूब नहीं है, ये क्यूबॉइड का शेप है। Find the surface area of the resulting cuboid, यानी कि उन दोनों को जब मैंने कंबाइन किया, ज्वाइंट कर दिया एंड टू एंड से, तो मेरे पास क्या बना? When we joined two cubes end to end, result is cuboid. Result क्या आ गया आपके पास? क्यूबॉइड बन के आ गया, ठीक है। And its length breadth and height is 4 4 8 centimetre. बताओ ये चीज समझ में आई कि हाँ सर। देखो इधर ये इस तरीके से लेंथ हुई आपके पास, ये आप इस तरीके से ये आप ब्रेथ को इमेजिन कर रहे हो, ठीक है, और ये आपके पास टोटल अगर आप इसको हाइट ले रहे हो तो आप किसी भी तरीके से डिनोट कर लो इसको। आप अगर इसको इस तरीके से बनाओगे ना, इस तरीके से, इस तरीके से, तो ये 8 4 4 हो जाएगी, ऐसे बदल जाएगी ना लेंथ ब्रेथ हाइट, मतलब कुल मिला के सर दो तो 4 रहेंगी, ये तो कंफर्म है, और एक आपके पास 8 रहेगी। अगर आपकी खड़ी है तो ये हाइट है आपके पास, खड़ी वाली हाइट होती है, और आपने इसको 8 ले लिया। अगर आप इसको लेटा दोगे तो आपके पास हाइट कितनी हो जाएगी, 4 बच जाएगी। भाई जब मैं इसको इस तरीके से हॉरिजॉन्टल कर दूंगा, अभी वर्टिकल खड़ा है ना ये, इसको हॉरिजॉन्टल कर दो, दो क्यूब को ऐसे जोड़ो आप ऐसे ऐसे करके, तो इसकी हाइट 4 रहेगी उस कंडीशन में। अभी इस कंडीशन में आपके पास 8 दे रखी है और सिंपल इतना सा खेल है, लेकिन कुल मिला के एक चीज कंफर्म है सर, एक 8 रहेगी, बाकी दो 4 रहेगी, यही इंपॉर्टेंट है। आंसर में कुछ भी चेंज नहीं होगा, समझ में आएंगे। अगर वैसे भी करेंगे ना तो भी कुछ चेंज नहीं होगा आंसर में। अब आपको क्या निकालना है, surface area of resulting cube. तो मैं पीछे निकाल रहा हूं इस चीज को, surface area of resulting cuboid is क्या होता है, two L B plus B H plus H L, यही होता है बिल्कुल sir. Four into four plus four into eight, breadth into height है ना, L B plus B H plus H L ये होता है, फिर एट इंटू फोर, ठीक है सर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर एट ज़ा थर्टी टू, एट फोर ज़ा थर्टी टू, कितना हो जाएगा ये सिक्सटीन, इन दोनों को ऐड करोगे तो ये सिक्सटी फोर, इन दोनों को ऐड करोगे तो ये टेन और ये एट्टी, ये करोगे वन सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ध्यान रखना ये, क्योंकि ये सरफेस एरिया है। वॉल्यूम हमेशा सेंटीमीटर क्यूब में होता है, यूनिट क्यूब में, और सरफेस एरिया जो भी होता है वो यूनिट स्क्वायर में। ये मैंने, ये भी मैंने आपको उस बेसिक वाले इंट्रो में सिखाया है, समझ में आया? हाँ सर, ये लो, ये हो गया 160 centimetre. Hence resulting cuboid area is 160 centimetre square. समझ में आया? हाँ सर आ गया। ये होता है आपका कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 1। और कोई डाउट लगे तो जरूर बताना, और मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में।